हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My Dear Parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Dear Parents, आज के इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे नाइन टेन रीजंस जिसमें कि हम जानेंगे कि आखिर हमारे बच्चे क्यों रोते हैं, जिनका कि रीज़न हम जान नहीं पाते हैं। कुछ ऐसे कॉमन रीज़न हैं जो कि हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि हमारा बच्चा क्यों रो रहा है, लेकिन कुछ ऐसे रीजंस होते हैं जिनको हम नहीं आइडेंटिफाई कर पाते हैं और हम बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं कि आखिर हमारा बच्चा क्यों रो रहा है। तो कुछ ऐसे ही रीजंस मैं आपको बताने वाली हूँ जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे ये जानने में कि आखिर आपका बच्चा क्यों रो रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे जब बच्चा बहुत छोटा होता है, बात करते हैं हम जीरो से थ्री मंथ तक के बेबी का कि ये इतना जो छोटे बच्चे होते हैं जीरो से थ्री मंथ तक के बच्चे बहुत ज़्यादा रोते हैं। क्यों रोते हैं इतना ज़्यादा? देखिए, जब बच्चा माँ के पेट में होता है, जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तो वो माँ के पेट में झूला सा झूलता रहता है। लाइक जब माँ काम करती रहती है तो बच्चा आराम से क्या करता है, उसमें एक झूला स्विंग जैसा उसे फील होता है, झूला सा झूलता रहता है, वो बड़े आराम से उसमें रहता है। और जब माँ शांत होकर सो जाती है तो वो मस्ती करने लगता है, पेट में हलचल करने लगता है। तो वही उसको आदत होती है, जब वो बाहर आ जाता है तो वो झूला उसको नहीं मिलता। तो आपने ये चीज़ नोटिस करी होगी कि बच्चे को जब आप झूले में डालोगे तो बच्चा बड़े आराम से सो जाता है, क्योंकि उसे वही फील होता है जैसे जब माँ के पेट में वो माँ काम करती है, चलती है, फिरती है तो उसे झूला जैसा फील होता है। वैसे ही आप उसे झूले में डालोगे बाहर तो बड़े आराम से सो जाएगा, शांति से सो जाएगा, परेशान नहीं करेगा। लेकिन जैसे आप उसे झूले से निकाल के अपनी गोदी में लोगे, हिलाओगे डुलाओगे नहीं तो वो रोना स्टार्ट कर देगा। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है कि बच्चा इसीलिए रोता है कि उसे वो झूले वाली आदत बाहर नहीं मिल पाती है। लेकिन जैसे ही हम उसे झूले में डाल देते हैं तो वो खुश हो जाता है और खेलने लगता है। दूसरा हम यहाँ बात करते हैं भूख। बच्चे को जब भूख लगी होती है तो भूख के कारण बच्चे रोते हैं, अपना थम सक करने लगते हैं, अपने हाथों को, अपने अंगूठों को, उंगलियों को या पूरे हाथ को अपने मुंह में देने लगते हैं। तो जो दूसरा रीज़न है वो है भूख। भूख के कारण भी बच्चा बहुत ज़्यादा रोता है। तो आप समझ जाइए कि यदि आपका बच्चा रो रहा है तो हो सकता है उसको भूख लगी हो। तीसरा रीज़न हम बात करेंगे डायपर रैश की। जी हाँ, तीसरा रीज़न है डायपर रैश। अगर आपका बच्चा को डायपर रैश हो गया, अगर वो डायपर पहनता है तो जो बच्चे का पॉटी वाला एरिया है वहाँ पर छोटे-छोटे दाने-दाने हो जाते हैं। यदि आप चेक करोगे, ठीक से देखोगे तो वो डायपर रैश की वजह से उसे चुनचुनी सी मचती है, उसको इचिंग होती है और वो बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट हो जाता है, उसे आराम नहीं मिलता और जिसकी वजह से वो रोना स्टार्ट कर देता है। तो आप जब भी अपने बच्चे को डायपर पहनाती हैं या उतारती हैं तो ध्यान रखें कहीं बच्चे को डायपर रैश तो नहीं हो गए जिसकी वजह से आपका बच्चा रो रहा है और डिस्कम्फर्ट हो रहा है, तो आप डायपर रैश क्रीम ज़रूर लगाएं बच्चे को डायपर पहनाने से पहले। डायपर फुल हो जाना, जी हाँ, अगर आपके बच्चे का डायपर फुल हो गया है तो डायपर फुल होने की वजह से भी बच्चा कभी-कभी रोने लगता है, क्योंकि वो इतना भारी हो जाता है और बहुत ज़्यादा गीला भी हो जाता है, जिसके वजह से बच्चा डिस्कम्फर्टेबल हो जाता है और वो रोना स्टार्ट कर देता है। तो आप अपने बच्चे को देखिए कि वो कितना लिक्विड इंटेक कर रहा है, कहीं उसका डायपर जल्दी जल्दी तो नहीं भर रहा, आप उसको भरा हुआ डायपर में तो नहीं रख रखे रख रखे हुए हैं। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिए। अगर आप बच्चे का डायपर बहुत ज़्यादा भर गया या लीक कर रहा है तो उसको इमीडिएटली आप चेंज कर दें, तो जिसकी वजह से आपका बच्चा कंफर्टेबल तब भी हो जाएगा। चौथा रीज़न है अनकंफर्टेबल क्लोथ, या हम अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा क्लोथिंग कर देते हैं, बच्चा बहुत परेशान हो जाता है। जैसे ही सर्दियाँ आने लग जाती हैं हम बच्चों को बहुत सारे कपड़े पहना देते हैं। मैंने बहुत बारी ऐसे मदर्स को देखा है जो बच्चे को जैसे सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं तो इतनी सारी क्लोथिंग कर देती हैं कि बच्चे का दम घुटने लगता है, वो बहुत ज़्यादा इरीटेट होता है। जैसे ही हम उसका हल, हल्का करते हैं, उसके कपड़े निकालने लगते हैं तो बच्चा बहुत कंफर्टेबल हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा ओवर क्लोथिंग करने की वजह से बच्चा अनकंफर्टेबल हो जाता है। तो कोशिश करें अगर सर्दी भी है तो पतले पतले कपड़े की लेयर ज़रूर पहना दें। ऐसा नहीं करना कि आपने मोटे मोटे कपड़े अपने बच्चे को पहना दें जिससे वो अनकंफर्टेबल फील करे। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। पांचवा रीज़न है कि बच्चे को बर्पिंग नहीं आना। जब भी हम अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं तो दूध पिलाने के बाद अगर बच्चे को ठीक तरीके से बर्पिंग नहीं आती, वो डकार नहीं लेता, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता है, डिस्कम्फर्टेबल हो जाता है। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है कि आप अपने बच्चे को बर्पिंग दिलाने की कोशिश करें। यदि उसको बर्पिंग नहीं होती तो अपने बच्चे को कंधे पर लगाकर काफ़ी देर तक थपथपाती रहें, जिससे कि अगर उसके पेट में किसी प्रकार की गैस है तो वो निकल जाए। ठीक है। छठवां रीज़न है बच्चे को कॉलिक पेन होना। जी हाँ, कॉलिक पेन देखिए मैंने इस पर कई सारी वीडियो बना रखी हैं कि अगर आपके बच्चे के पेट में गैस बन गई है, अगर बच्चे ने दूध पीते हुए गैस निगल ली है तो वो गैस के बबल बच्चे के पेट में बच्चे को बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। बच्चे को, जो बच्चे का पेट है बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है, बच्चा बहुत अनकंफर्टेबल हो जाता है। तो ऐसे कंडीशन में अगर बच्चे को कॉलिक पेन हो रहा है तो बच्चा बहुत क्रैंकी हो जाएगा, अपनी मुट्ठियों को एकदम टाइट कर लेगा और फेस उसका एकदम रेड हो जाएगा। तो वो बताने की कोशिश करता है कि बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल है। अगर इस तरीके की सिचुएशन है तो बच्चा आपका डेफिनेटली रोएगा ही रोएगा। तो कोशिश करें यदि बच्चे के कॉलिक पेन हो रहा है तो आप एक कॉलिक पेन के लिए गैस्ट्रिका ड्रॉप भी आती है तो वो आप हर वक्त अपने घर में रखें और अपने बच्चे को उसको टाइम टू टाइम दे सकती हैं, जिससे कि उसे आराम मिल जाए। सातवां रीज़न है, कभी कभार ऐसा होता है कि बच्चा सडनली बहुत ज़ोर से रोने लगता है और हम उसको पहचान नहीं पाते। कोई इंसेक्ट बाइट कर गया, किसी चींटी ने काट लिया या किसी मच्छर ने काट लिया या किसी भी इंसेक्ट ने उसे बाइट कर लिया, तो आप जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि बच्चा सडनली बहुत ज़ोर से क्राई कर रहा है और अभी तो सोया हुआ था या अभी तो खेल रहा था, लेकिन क्या हुआ बच्चा सडनली इतना रोने लग गया है, पर्सनली मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ था कि मेरा जो मेरी बेबी है वो बहुत शांति से खेल रही थी और अचानक से एक चींटी ने उसे काट लिया और वो बहुत ज़ोर से रोने लगी। मैं समझ ही नहीं पाई कि वो क्यों रो रही है। मुझे लगा कि शायद पेट में दर्द हो रहा है, लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी कि वो रो क्यों रही है। जब मैंने देखा तो उसके जो लेग्स के जो गैप होते हैं वहाँ पर उसको वहाँ पर चींटी चिपकी हुई थी और वो काफ़ी देर से उसे काट रही थी। वहाँ पर उसके बाइट का भी निशान हो गया। जब मैंने उसकी पूरी बॉडी चेक करी तो उस जगह पर मुझे वो मिला कि उसे चींटी ने काटा हुआ है। तो ये भी रीज़न हो सकता है कि आपके बच्चे को कोई इंसेक्ट बाइट कर जाए। तो जब भी अब सडनली आपका बच्चा खेलते हुए रोने लगे तो हमेशा चेक करें कि कोई कीड़े ने तो उसे नहीं काटा। तो ये भी एक रीज़न होता है कि अगर आपका बच्चा अचानक से रोने लग गया या रो रहा है तो हो सकता है किसी कीड़े ने उसे काटा हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि उसे सोना है। कभी-कभी हम बच्चे को खिलाते रहते हैं लेकिन वो बहुत स्लीपी महसूस करता है। तो जब बच्चा स्लीपी महसूस करेगा तब भी वो रोएगा, कुनकुनाएगा और वो किसी भी चीज़ से खेलेगा नहीं। तो जब उसे सोना होता है तब भी वो रोता है, सोने के लिए भी वो रोना स्टार्ट कर देता है। तो ये भी एक रीज़न है। लास्ट पॉइंट कि आपके बच्चे की अगर नोज़ ब्लॉक हो गई है, कभी-कभी ऐसा होता है कि बच्चों की नोज़ ब्लॉक हो जाती है जिसकी वजह से वो बोल नहीं पाते ढंग से, सांस नहीं ले पाते और बहुत ज़्यादा वो अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। तो आप चेक करें कि आपका बच्चा रो रहा है, सांस नहीं ले पा रहा या प्रॉपर तरीके से सो नहीं पा रहा, तो उसकी हो सकता है नोज़ ब्लॉक हो गई हो। तो आप नेसो क्लियर या नेज़ल ड्रॉप्स आती हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने घर में हमेशा रखें नेज़ल ड्रॉप्स। बच्चे की अगर ब्लॉक नोज है तो उसे खोलने में भी ये बहुत ज़्यादा आसानी रहती है, तो ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो Dear Parents से कुछ मैंने आपको एट नाइन टेन पॉइंट्स कुछ बताए जिनके कारण बच्चे बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं। तो अगर आपका बच्चा भी रोता है या परेशान होता है तो जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं वो आप याद रखें कि हो सकता है इनमें से भी कोई रीज़न हो और अपने बेबी को कंफर्टेबल करने की कोशिश करें। तो डियर मॉमीज, वीडियो कैसी लगी आपको? यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहूँगी। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।